हेलो वीबास, वेलकुम टो न्यूव वीडियो, फिचर स्टिक जिन्दगी जैसा कि हम लोग जानते हैं, जब हम लोग मदरबोर्ट खेरने जाते हैं, तो बहुत सारे कनफ्यूजन हमारे मैडर में चलते रहते हैं, कि कौन सा मदरबोर्ट लें, किस बजट मिलें, और ले भी टॉप मदरबोर्ट मनुफेक्चर कमपणी, तो इसमें से टॉप में कौन सी चल रही तो वो सारी एक्स्प्रेन होंगे यहां पे, तो आपको कौन सा मदरबोर्ट राइजन 53600 के लिए बजट मिलेना चाहिए, तो वो सारी कन्फ्यूजन का सॉलूशन आपको इस वीडियो करता है, तो सबसे पर्जें तो मैं आपको बता देता हूँ, तो इसमें आपको CPU 6 मिल जाते हैं, इसमें इसमें 2 मिल जाता है, इसका बेस क्लोक 3.6 GHz का है, ऐसमें 7 nanometer के टेक्नलोजी पर बनाया गया है और यह ऑवर क्लोक बात है, उपको दिखने को मिलता है, आपको और का socket आपको AM4 है इसी के according हम लोग अपना motherboard चूज़ करते हैं तो यह सबसे बड़ी बात है आप कहीं पी जाएगा मरोबल खेरने के लिए तो आपको सबसे पहले socket देखना होता है कि वो socket उसमें support करता है या नहीं तो यह socket AM4 आपको support करता है इसका max temperature आपको 95 degrees Celsius मिल जाता है मतलब की overclock करने के बाद तो अगर आप overclock करते हैं तो आपको इसके लिए एक हीट सिंग की जोद परेगी मैं budget हीट सिंग बाक्स कचों के इसी चनल पे आपको वो वीडियो लास्ट में मिल जाएगा इडेस की में तो वेट कीजिएगा इडेसकीन का सबसे इंपोर्टेंट बात किसी भी system के लिए होती है उसकी memory specifications तो इस पेसिफिकेशन में आपका ये राइजन 53600 सपोर्ट करता 3200 MHz कोई भी motherboard purchase करने से पहले हमें frequency देख लेना हुआ क्या वो हमारे CPU के साथ सपोर्ट करता है या नहीं या फिर motherboard का frequency CPU के frequency तक supportable है या नहीं और most important बात ये भी यहां पे होती है कि कौन सा RAM आप लगा रहे हैं अपने PC built में तो यहां पे आपको DDR4 support मिल जाता है राइजन 53600 के साथ तो यह कुछ बाते हैं जो हम लोग को धियान रखने चाहिए motherboard ख़िदते समय तो अब आप लोग चलते हैं देखते हैं कौन-कौन से motherboard आपको मिल जाती है इस processor के लिए best range में 7000 के range में तो देखते हैं कौन-कौन सा motherboard इस processor के लिए सपोर्ट करता है 7000 के range के अंदर में तो सबसे पहला motherboard आपको दिख रहा होगा MSI B450 M Pro VDH Max यह MSI के तरफ से आने वाला 7000 में सबसे best motherboard है इसके लाभा कोई भी motherboard मार्केट में available नहीं है जो 7000 के range में सबसे best हो तो चली देखते हैं इसके क्या specifications है जो यह based है यहाँ पे कुछ specifications दिख रहे होंगे मैं सारी specifications को explain करने जा रहा हूँ तो सबसे पहले specification socket AM4 मिल जाता यानि कि हमारा Ryzen 5 इसके लिए supportable है यहाँ पे max CPU support आपको मिल जाता है Ryzen 7 तक यानि अगर आप future में upgrade करना चाते है अपने प्रोसेसर को तो यह motherboard आप रख सकते हैं इस पे आप Ryzen 7 तक लगा सकते हैं एक most important बात यह धियान है कि जो भी AMD को support करता है यानि Ryzen को support करता है वो Intel का कोई भी processor support ना करता है यह आप धियान रखें तो next पे चलते हैं तो next पे chipset यहां पे AMD B450 यह आपका budget chipset है इससे नीची आप नहीं जाए तो मेरा best suggestion है कि इससे उपर आप जाए तो आपको 7000 की range को तोरनी पड़ेगी उससे उपर आपको बढ़ने के लिए आपको कम से कम 10 to 15,000 खरच करना पड़े का chipset के लिए तो यह best chipset है आप आपको 7000 के अंदर में यह chipset आपका budget chipset है जैसा कि मैंने उपर में बात किया था कि memory बहुत important होता हमारी system built के लिए तो आपको इसमें DDR4 memory supportable मिलता है इसकी frequency पे आप देख सकते है 3466 MHz की frequency मिल जाती है overclockable mode के साथ यानि कि इसमें आप overclock आराम से कर सकते हैं तो इसमें बहु में कितना max memory का RAM लगा है इसे समझें के लिए हमें simply यहाँ पर यह देखना होगा max memory max memory supportable इस motherboard के लिए 64 है और आपको slot मिलते है 4 तो अगर आप 64 को 4 से divide करते हैं तो 16 तो आप इस slot में 16GB memory के RAM को लगा सकते हैं आगे बाते हैं तो आपको इसमें कुछ PCI slot दिये गए हैं जैसा कि यहाँ देख सकते हैं हम लोग तो इसमें आपको PCI 16 एक मिल जाता है और दो PCI X1 मिल जाते हैं नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पर आपको साटर 3-4 पोर्ट मिल जाता है इसमें आपको लिटेस्ट टेक्नोलोड वाला M.2 slot भी मिल जाता है मैंने बताया ना इसमें मैं आप आपको बेस्ट मदरबोट बताऊंगा राइजन 5 360 के लिए M.2 लिटेस्ट टेक्नोलोजी है जिसके द्वारा हम लोग अपने मदरबोट में SSD लगाते है SSD आप जानते होंगे बहुत ही बहतर होता HDD के मुकाबले उससे भी बहतर होता आपको M.2 slot वाला SSD वो SSD का slot भी आपको पोर्ट मिल जाते हैं और USB 2.0 के 8 port मिल जाते हैं तो इसके किस टाप के configuration यह भी मैं explain कर जाता हूं तो हम लोगों को back panel पे 3.2 के 4 slot मिल जाते हैं तो इसमें हम लोग को USB port 12 मिल जाते हैं यहां पे बहुत सारे port USB के मिल जाते हैं हम लोग को तो यह बहुत ही अच्छी बात है अगर आपको कोई भी प्रॉबलम हो इसमें से कोई term समझने के लिए तो आप simply comment कर सकते हैं मैं सारे comment कर रिप्लाइ करूंगा आगे बते तो आगे आपको ग्राफिक कार लेना निसेसरी है अगर आप नहीं लेते हैं तो आपका display output चलेगा ही नहीं सबसे इंपरेंट बात यहां पर यह भी आया थी है कि इसका power supply और size कैसा है तो इसका size Micro ATX है और इसके power supply मैं minimum आपको recommend करूंगा 500 watt minimum power supply आप इसमें यूज करें Micro ATX है तो आराम से यह भी Micro ATX के cabinet में अरजश्ट हो जाएगा अगर आपका ATX है तो बहुत अच्छी बात तो ATX में और अच्छे से यह अरजश्ट हो जाएगा तो यहीं है आपका पहला motherboard आप चलते हैं आगे दूसरे motherboard की ओर तो second motherboard हम लोग को है gigabyte का B450 MDS3H तो यह motherboard भी gigabyte के तरफ से आने वाला सबसे best motherboard है 7000 के अंदर तो इसके specifications की बात कर लें तो इसमें भी simply हम लोग को AM4 socket मिल जाएगा और सबसे important बात इसमें आपको Mac support Ryzen 9 तक मिल जाता है यानि कि future proof ही बहुत ही अच्छी तरीके से है इसके chipset ही बात करें तो आपको chipset यहां पर B450 इसमें भी मिल जाता है और इसमें memory frequency की बात की जाए तो इसमें 3200 MHz overclockable मिल जाती है तो यह भी हमारे CPU के लिए best रहेगा और यह हमारे CPU के लिए supportable है इसमें भी dual channel के support मिल जाती है जैसा कि आप लोग को मैं बताया 16GB slot मिल जाता है max memory support 64 इसमें आपको PCI 16-1 मिल जाता है PCI X1 मिल जाता है PCI X4-1 मिल जाता है यानि कि इसमें हम लोगों को 3 type के PCI slot मिल जाते है PCI X16, PCI X4, PCI X1 साटर 3 port आपको 4 मिल जाता है इसमें भी आपको M.2 स्लोट मिल ही जाता है तो आगे बते हैं इसमें हम लोगों को LAN की एक port मिल जाती है तो इसमें हम लोगों को USB 3.1 6 मिल जाते हैं 2 board पे और 4 back panel पे और USB 2.0 भी इसमें हम लोगों को मिलता है आर्ट मिलता है चार बोट पे और चार बैक पैनल पे इसमें डिस्प्ले की बात की जाए तो DVI-D support एक मिल जाता है हम लोग को HDMI मिल जाता है इसमें आपको VGA नहीं मिलता है इसके साइस की बात करे तो हम लोग को इसमें भी Micro ATX मिल जाता है पावर सप्लाइस में हम लोग जैसा सजेस्ट कर रहे हैं 500W आप लीजिए minimum और maximum आप जहां तक ले सकते हैं और सबसे important बात आपको इसमें RGB fusion भी मिल जाती है कुछ लोगों को RGB light बहुत पसंद होती है तो इसके लिए motherboard बहुत ही सही रहेगा तो यही था second motherboard अब 7000 से थोरा जादा है 7500 के आसपास इसका कॉश्ट है इसमें chipset आपको AMD V450 मिल जाता है DDR frequency भी supportable आपको मिल जाता है 3600 max overclock bell के साथ इसमें भी each slot आपको support करता है 16GB max memory support इसमें हम लोग को मिल जाता है 64GB का इसमें PCI 16-1 मिल जाते है और PCI 1-2 मिल जाते है इसमें SATA connectivity के लिए आपको इसमें 6 port मिल जाते है M.2 slot एक मिल जाता है LAN support एक मिल जाता है इसमें वोगो 3.1 USB port 8 मिल जाते है और USB 2.04 मिल जाते है इसकी क्या configuration है आप लोग देख सकते हैं और आपको इसमें DVI-D1 support मिल जाता है HDMI 1 मिल जाता है S class size micro ATX भी मिल जाता है इसमें भी simply why power supply creating रखी गए 500 watt minimum और max आप जहां तक जा सकते हैं इसमें भी उनों को RGB lightning मिल जाती है तो यही था कुछ best motherboard Ryzen 5 360 के लिए 7000 के अंदर में तो आपको कोई भी confusion हो simply आप comment किजिए सारे answer आपको दिये जाएंगे रही बात overall comparison के बारे में तो आप इस तीनों में से कोई भी motherboard लें आपको कोई भी प्रेशानी नहीं होने वाली है कोई भी आपको problem हो तो आप simply comment करें अगर आप इस सारे motherboard के specifications को अच्छे से देखना चाहते हैं तो आपको link description और comment pin में मिल जाएगा थैंक्यू थैंक्यू फर वाचिंग